हेलो फ्रेंड नमस्कार, मैं आपको नारियल की गोछिया जो बनती है उसके लिए भरने वाले नारियल बता रही है, इसमें मैंने नारियल ऐसे काता खा और उसके छिलके मैंने उतार के छोटे-छोटे टुकडे करके ग्राइंडर में कर दिया, भीसिएगा नहीं या तो उसकी मशीन आखी उससे कद्दूकस कर देजिए, यह फिर मैंने मिक्सर में चला लिया, मैंने इसके लिए दो नारियल लिये थे, दो नारियल में आपको 10 kg, डालनी पड़ेगी चीनी, और छोटे नारियल होगी थोड़ा कम दाव सकते हैं पर बड़े नारियल हैं, तो आप एक प अगर आपको ऐसी लड़ू बनाना है, तो आप 10 दिन रखना है तो थोड़ा सा और बढ़ा दीजेगा चीनी, और अगर कम दिन रखना है थ्रेज में रखना है तो कोई बात नहीं, मैं आप आपको गोजिया के लिए भनने के लिए बता रहे, यह मैंने रखा है अपनी चीन यह मेरी है, 1.5 kg चीनी मैंने रखा है, 2 नारियल के लिए और मैंने थोड़ी सी इलाइची रख रखी है, अब मैं इसके नीचे अपने पैन में आग जला दे रहे हो, अब मैंने पैन पे अबना डालकर ओन कर दिया है बनने के लिए इसमें दो नारियल के हैं ये कच्छा नारियल है इसमें मैं चीनी डाल दे रही हूं क्योंकि इसका दूद और इसमें ओयल खुद है इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी पानी या दूद आलने की जरूद इसे थोड़ा सा फ्लेम रखिए थाकि चीनी गल जाए हमारी खड़ी चीनी है पाउडर नहीं है उसके बाद आप स्लो आंज कर लेजिए गर इसे रेगुलर चलाते हुए बनाएए इसके आप बहुत से यूज़ कर सकते हैं सुखे नारियल के जो गुरादे आते हैं जैसे के ते कोकोनेट उसमें एक अपनी अलग स्मेल होती है जो बड़ी ही फॉल और बड़ा खराब लगता है उसे आपको वैनिला एसेंस वगरा डालते है उसको खतम करना पर यह बहुत ही तेस्टी और मिल्की टेक्च्चर होता है बहुत ही बढ़िया होता है कर्दू कस करने के बजाए छिलके उतारका आप ग्राइंडर में ग्राइंड कर देए चमल से हिलाते हुए देखे आप मेरा नारिय जो है अपना पूरी तरह से चीनी जला रहा है मैं धीमे से धीमे इसे बनाउंगी अब थोड़े दिर में मैं आप स्लो करनेगी पर इससे बराबर चलाते रहना है इसमें आप खोय का भी उज़ कर सकते हैं, हिस्से आप चाहें तो बोधिया बना लें, लर्दू बना लें, बर्ती बना लें, कुपीज बना लें, जो आप फीक्षा हो नारेल के मैं आपको सब चीजों की रेसिपी दूँगी बस आप हमारे चैनल को देखते रहें और यह सब्सक्राइब कर लिए और लाइब की दिए मैं आपको लगाता रेसिपी देती रहूँगी आपकी जो रिक्वैर्मेंट्स होंगे उसे मैं हमेशा फुल्फी करने की कोशिच करनेगी देखे अब हमारा एकदम डल रहा है दिए दिए इसके कलर चेंग हो गया है जोकी हमारा रेसिकेटिप कोकोनट इए यह सेम कलर में था इसका कलर पुरा चेंग हो गया है अब इससे बनने देंगे हम आधे घंग्ते इसे लग जाएंगे धीमी धीमी आधे घंग्ते हो चुके है अब तेखे हमारा पैन एक्टम छोड़ दिया है इसने और इसके कलर एक्टम चेंज हो गए है यह हमारे भोजिया की भरावन के लिए एक्टम तयार है अब मैं इसमें थोड़े सी इलाइची मिलाऊंगी पाउडर और इसे ठंदा होने रख दूँगी इसमें ड्राइफ्रूट्स वेकरा काटकर डालनोंगी यह हमारा पूरी तरख तयार हो गया है इसमें चाहें तो आप खोए भी मिला सकते हैं मैं अब ही बनाऊंगी बिना खोआ मिलाए थोड़े से पोर्शन में मैं खोआ मिलाऊंगी